कोविड 19 के इस टफ टाइम में हमारा सुरक्षित रहना बहुत इम्पोर्टेंट है, जिसके लिए मास्क पहनना ज़रूरी है और हर किसी को कोरोना के इस लड़ाई में हमेशा मास्क पहनना ही चाहिए। लेकिन हमारे मुंह की बदबू वाले एपिसोड के बाद बहुत से लोगों ने हमें एक इम्पोर्टेंट बात शेयर की कि जो मास्क से रिलेटेड है। लोगों का कहना है मास्क पहनने की वजह से उनकी मुंह की बदबू की समस्या और भी बढ़ गई है, जिससे लोग बहुत ही अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं। तो क्या सच में मास्क पहनने से मुंह की बदबू पर कोई असर पड़ता है? आज के एपिसोड में हम इसी सब्जेक्ट पर जानकारी लेने वाले हैं। अगर आप भी इसी समस्या से परेशान हैं तो इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिए, क्योंकि आधा नॉलेज बड़ी बीमारी से भी ज़्यादा खतरनाक होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्ते, मैं doctor Chaitali dental talk इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम जानने वाले हैं कि क्या मास्क पहनना मुंह की बदबू का कारण बनता है। मास्क हमें सिर्फ कोरोना की बीमारी से ही नहीं बचाता, इसके साथ ही हवा से फैलने वाली हर बीमारी और धूल, डस्ट पार्टिकल्स को भी हमारे शरीर के अंदर जाने से रोकता है और हमें प्रोटेक्ट करता है। डेफिनेटली ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट है, लेकिन इसके साथ ही एक माइनस पॉइंट भी है। मास्क मुंह के अंदर से आने वाली सांसों को भी कुछ हद तक बाहर जाने से रोकता है। अब मुंह की बदबू वाले लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पेट के अंदर की एसिडिटी जैसी समस्या किस तरह से बदबू का कारण बनती है, कैसे सर्दी खांसी होने से मुंह में बदबू की समस्या बढ़ जाती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो की लिंक मौजूद है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिए। जैसा कि मैंने कहा कि हमारा मास्क सिर्फ बाहर की चीज़ों को अंदर आने से ही नहीं रोकता, बल्कि अंदर से बाहर जाने वाली चीज़ों को भी रोकता है। फॉर एग्जाम्पल, मास्क पहने हुए जब भी हम खांसते या फिर छींकते हैं, तब कफ के साथ मुंह के अंदर की लार यानी कि सलाइवा हमारे मास्क से चिपक जाती है और फिर यही सलाइवा हमारे मास्क के अंदर से बदबू का कारण बनती है। फिर जब भी हम सांस लेते हैं, उन सांसों में मास्क के अंदर की बदबू हमें नॉर्मल से बहुत ज़्यादा महसूस होती है। इसके साथ ही लोग एक ही मास्क कई दिनों तक यूज़ करते हैं, जिससे वो मास्क की कंडीशन और भी ख़राब होने लगती है। ऐसे में हमें अपने दांतों की केयर करने के साथ हमें वक्त पर अपने मास्क को बदलना चाहिए। आखिर मैं यही कहना चाहूँगी कि मुंह से बदबू आने की समस्या मास्क पहनने की वजह से नहीं बढ़ती है, बल्कि मास्क गलत तरीके से और अपने दांतों का ठीक से केयर न करने की वजह से बढ़ती है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि दांतों में बदबू की समस्या ना हो इसलिए क्या करना चाहिए, कौन से होम रेमेडीज़ की मदद लेनी चाहिए, तो हमने उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनाया है। अगर आप वो वीडियो भी देखेंगे तो मुंह के बदबू की समस्या से कैसे छुटकारा पाना है इस बारे में डिटेल में जान पाएंगे। उस वीडियो की लिंक भी हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देकर रखी है। मैं आशा करती हूँ कि आपको इस वीडियो से ज़रूर मदद मिली होगी। हम आने वाले वीडियो में ऐसे ही नए नए सब्जेक्ट के और दांतों से रिलेटेड डिसीजेस के बारे में और भी जानकारी देने वाले हैं। लेकिन इस बीच में अगर आपके मन में कोई सवाल है या आप अगर दांतों के किसी भी समस्या के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आपके सवाल पूछ सकते हैं या फिर हमें कॉल करके भी कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब हम इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।